जलीलपुर ब्लॉक क्षेत्र में गुरुद्वारा सिंह सभा मुंढाल के नेतृत्व में गुरुद्वारा गुरु नानक दरबार में हर वर्ष की भांति गुरु नानक देव जी का पाँच सौ चौपनवा प्रकाश उत्सव मनाया गया। इस बार भी जलीलपुर क्षेत्र के दर्जनों गांव के सिख समाज के लोगों ने गुरु नानक देव जी का प्रकाश उत्सव बड़ी धूमधाम से मनाया गया, जिसमें गुरु नानक साहिब जी का प्रचार प्रसार भी किया गया। प्रकाश उत्सव में गुरु साहिब जी की महानता, गुरुवाणी के प्रचारक व कथावाचक व रागी जत्थे कथा कीर्तन निहाल करें। गुरुद्वारे के ज्ञानी सुखविंदर सिंह द्वारा सिंह सभा मुंडाल गुरुद्वारे में एक दिसंबर को अखंड पाठ शुरू किया गया और तीन दिसंबर को पाठ संपन्न हुआ और सभा में गुरु साहिब जी का प्रचार प्रसार भी किया गया। क्षेत्र के दर्जनों गांवों के लोगों ने अटूट लंगर नगर कीर्तन में सेवा कर भाग लिया। गुरुद्वारे में पंच प्यारे सजाकर नगर कीर्तन दो बजे शुरू हुआ और नगर कीर्तन में सैकड़ों सेवादारों ने झाड़ू लगाकर अपनी सेवाएं दी और बड़ी तादाद में लोगों ने भाग लेकर धर्म लाभ कमाया। नगर कीर्तन में बड़ी संख्या में लोगों की भीड़ रही और अखाड़ कमेटी के लोगों ने हैरत अंगेज नए नए करतब भी दिखाए गए। गुरुद्वारे के प्रधान सरदार सोमपाल सिंह, परवेंद्र सिंह, मंजीत सिंह, विपिन सिंह, राजवीर सिंह, हरवेंद्र सिंह, मान सिंह, सुखदेव सिंह, रविंद्र सिंह, मूलचंद सिंह आदि सेवादार मौजूद रहे। जलीलपुर से मोहम्मद शाहिद की रिपोर्ट।